साथ जो 2014 के पहले के 10 साल में देश जिन नीतियों पर चला था, वो वाकरी देश को कंगाली की रहा पर लेके जा रही थी, इस बारे में संसत के इसी सहतन में हमने भारत की आर्थिक स्रिति को लेकर के वाइट पीपर भी रखा है, आज उसकी चर्शा भी चल रही है, और मुझे, मैं आज जब इसना बड़ा ओडियन्स है तो अपने मन की बात भी बता देता हूँ, यह वाइट पेपर में जो आर्ट लाया हूँ न, वो मैं 2014 में ला सकता था, राजनीतिक स्वार्थ, अगर मुझे साधना होता, तो वो आंकड़े मैं दस साल पहले देश के सामने रख देता, लेकिन 2014 में जो चीजे जब मेरे सामने आई, मैं चौँक गया था, अर्थ वबस्ता हर प्रकार से बहुत गंबीर स्थिति में थी, गोटा ले और पॉलिसी पारलिस्क को लेकर, पहले ही दुनिया भर के निवेशकों में गोट निरासा व्यापी थी, अगर मैं चीजों को उसमें खोल देता, जरा भी एक नया गलत सिग्लल जाता, तो शायद देश का विश्वास तूट जाता, लोग मानते हैं डूब गए, अब नहीं बच सकते हैं, जैसे कैसी मरीश को पता चले न, पिस तुम्हें एक गंवीर बिमारी हैं, तो आजादों वहीं खतम हो जाता है, देश का वही हाल हो जाता, पोलिटिकली मुझे वो सूट करता था, वो सारी चीजे भार लाना, राजनीती तो मुझे कहती हैं वो करो, लेकिन राश्टनीती मुझे वो नहीं करने देती, आर इसलिए मैंने राजनीती का राश्टा छोड़ा, राश्टनीती का राश्टा चुना, और पिछले दज साल में, जब सारी स्थित्या मजबूत हुई है कोई भी हमला जिलने के हमारी ताकत बन चुकी है तो मुझे लगा देश के सामने सत्य मुझे बता देना चाहिए चीजे खुल करके रख देनी चाहिए और इसलिए मैंने कल पार्लमेंट में भाइट पेपर पेश किया है उसको देखोग हम कहां थे और कितनी बुरी स्थितियों से निकल कर आज हम यहां पहुंचे हैं